हेलो दोस्तों आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Study ITI Skills के एक और नए वीडियो में पिछले वीडियो में हमने Fit एवं उसके Types की Study की थी अगर आपने यह वीडियो नहीं देखा है तो आप इस वीडियो को एक बार जरूर देख लेना इसकी लिंक मैंने Description Box में दी है आज के वीडियो में हमें Study करने वाले हैं Limit एवं Fit के Different Systems की तो आप इस वीडियो को लास तक जरूर देखिएगा आईए स्टार्ट करते हैं ऐसा कि हमने पिछले वीडियो में डिसकस किया था कि इंजन में Cylinder Head एवं Valve Guide के बीच इस टीबल में यह दिखाया गया है कि Valve Guide के Diameter के अनुसार Interference Fit कितनी होनी चाहिए यह डाटा बहुत से Experiments करने के बाद मिलता है कि कितना Clearance रखने पर हमारा इंजन बहतरीन काम करेगा यही डाटा एक Standard बन जाता है और सभी कंपनिया इस Standard का पालन करती है लगबख सभी शेत्रों में एवं सभी वस्तूओं के लिए कुछ Standard तै किये गए है कुछ संस्थाएं हैं जो इन Standard को तै करती है जैसे कि आप अपने घर के लिए अगर कोई Electronic सामान खरीदने जाते हैं तो आपको यह सलाह दी जाती है कि आप ISI मार्ग वाला ही सामान खरीदें ISI मार्ग होने का मतलब हुआ कि वह वस्तूओं एक Standard को फॉलो करती है ISI होने का अर्थ है कि वह वस्तूओं ISI यानि Indian Standard Institute के तै स्टेंडर्ड के अनुसार बनाई गई है ठी किसी प्रकार से बहुत सी संस्थाएं हैं जो यह निर्धारित करती हैं कि किसी पार्ट पर फिट की विविन किस्मों के अनुसार कितना tolerance दिया जाना चाहिए इन्ही संस्थाओं के नाम पर limit एवं fit के बहुत से सिस्टम हैं वैसे तो limit एवं fit के अनुसार tolerance निर्धारित करने के लिए बहुत सारे systems प्रचलित है परंतु इनमें तीन मुख्य सिस्टम है Newall सिस्टम, British Standard सिस्टम एवं Indian Standard सिस्टम Newall सिस्टम, Newall Engineering Company दवारा निर्धारित सिस्टम है इसमें 1,2 इंच से लेकर 6 इंच तक के डायमीटर वाले होल के लिए tolerance कितना होना चाहिए यह निर्धारित किया गया है Newall सिस्टम होल बेसिस पे आधारित है यानि इसमें कोई भी fit प्राक्त करने के लिए होल के डायमीटर को fix रखा जाता है एवं शाफ्ट के डायमीटर को कम या अधिक किया जाता है इस सिस्टम में accuracy के आधार पर होल को दो categories में बाटा गया है category A एवं category B category A एकदम perfect यानि accurate कारियों में प्रयोग की जाती है इवं category B सामान्य कारियों में प्रयोग की जाती है Newall सिस्टम में fits को drawing पर दिखाने के लिए English के alphabet का use किया जाता है जैसे की force fit के लिए F driving fit के लिए D running fit के लिए R का प्रयोग होता है X, Y एवं Z का प्रयोग कमशह easy running fit, high speed running fit एवं precision running fit के लिए होता है Newall के बाद दूसरा सबसे ज्यादा प्रयोग होने वारा सिस्टम है British Standard System इसकी शुवाद Britain में होई थी, इस सिस्टम में 21 प्रकार की fits के लिए 16 ग्रेडों में tolerance दी जाती है इस सिस्टम में whole को English के capital letter से दर्शाते हैं इसमें 21 fit के लिए I, L, O, Q एवं W को छोड़ कर अंग्रेजी के बाकी 21 अक्षरों का प्रयोग होता है शाफ्ट को दर्शाने के लिए इनी alphabets के small letter का प्रयोग होता है इसमें 16 grades को दर्शाने के लिए एक से लेकर 16 तक के numbers प्रयोग किये जाते हैं उधारण के लिए capital H7 हमें 7th grade की whole के tolerance को बताता है और small g6 6th grade के shaft की tolerance को बताता है तीसरी पणाली है Indian standard system यह भारतीय पणाली है इसमें shaft एवं hole में बिभिन फिट प्राप्त करने के लिए 18 basic tolerance categories को रखा गया है इन्हें ITO1, ITO एवं IT1 से लेके IT16 से represent करते हैं इन्हें grade of accuracy भी कहते हैं बिभिन प्रकार की fit प्राप्त करने के लिए 25 fundamental deviations में बाटा गया है इन्हें अंग्रेजी के अक्षरोंदवारा दर्शाय आ जाता है hole के लिए capital letters एवं shaft के लिए small letters का use होता है ZA, ZB एवं ZC अधिक्तम clearance प्राप्त करने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं तो ये तीन मुख्य पढ़ा लिया हैं जिनका प्रयोग different fit के अनुसार tolerance को निधारित करने में होता है आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक request है कि आप हमारे इस वीडियो को like जरूर कर दें और comment box में comment करके हमें बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please इसे subscribe कर लें नेक्स्ट वीडियो में हम fit के लिए allowance देने की system की study करेंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पढ़ते रहिए और देखते रहिए study ITI skills जैहिन